हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल pharmacybaba, जिसमें एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे विटामिन ई के बारे में। विटामिन ई कैसे काम करता है, क्या इसके फायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं और कौन-कौन से इसके स्रोत होते हैं और ये कैसे बनता है और ये कैसे हमारे शरीर में ये विटामिन ई काम करता है, इनके बारे में आपको पूरी डिटेल्स जानकारी देने वाला हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ऑल पे जाके प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर वीडियो के बारे में सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है और लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें और जो भी वीडियो के बारे में आपकी राय हो मुझे कमेंट बॉक्स में आप जरूर दें। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं विटामिन ई होता क्या है। ठीक है, विटामिन ई वसा में घुलनशील विटामिन होता है और इनमें शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं जो त्वचा को क्षतिग्रस्त होने से बचाते हैं। कई खाद्य पदार्थों में विटामिन ई प्राकृतिक रूप से पाया जाता है और जरूरत पड़ने तक शरीर में इसे संग्रहित करके रखता है। विटामिन में आठ विभिन्न यौगिक मौजूद होते हैं जिनमें से सबसे सक्रिय रूप अल्फा टोकोफेरोल होता है। ठीक है, यह त्वचा के लचीलेपन को बनाए रखता है जिससे समय से पहले एजिंग, त्वचा फटना या झुर्रियों की समस्या से सुरक्षा मिलती है आपको। ये समस्याएं फ्री रेडिक्स के कारण हो सकती हैं। विटामिन ई को त्वचा और बालों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद माना जाता है। ठीक है, हम बात करते हैं इसके अलावा एक बीच में नाम आया था फ्री रेडिकल्स। ठीक है, फ्री रेडिक्स क्या होता है? फ्री रेडिक्स का तात्पर्य होता है एकल एवं समरूप कोशिकाओं में से कोशिकाओं से है दोस्तों। ठीक है, जो युग यानी कि युगम होता है वो जोड़ जोड़ बनाने के लिए अत्यधिक सक्रिय रहता है। इससे आक्रामक प्रतिक्रियाएं देखकर त्वचा और शरीर की कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाने की क्षमता होती है। इस प्रतिक्रिया के कारण कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाने वाली ऑक्सीडेंट यानी तनाव यानी कि फ्री रेडिक्स और एंटीऑक्सीडेंट के उत्पादन यानी कि उत्पादन के बीच असंतुलन होता है, असंतुलन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। ठीक है, त्वचा को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने के अलावा फ्री रेडिक्स का असर शरीर के अन्य ऊतकों और अंग प्रणाली जैसे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और कार्डियोवास्कुलर प्रणाली और प्रतिरक्षा तंत्र आदि पर पड़ता है। इन कोशिकाओं के अनियमित कार्य की वजह से निम्न प्रकार के विकार आपके शरीर में देखने को मिल जाते हैं।
ठीक है, वो विकार होते कौन-कौन से हैं, जैसे अल्जाइमर और डिमेंशिया जैसे केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से संबंधित विकार होते हैं। इसके अलावा त्वचा विकार जैसे समय से पहले झुर्रियां पड़ना, त्वचा में लचीलापन या नरमी का कम होना, त्वचा की बनावट में बदलाव आना, ये त्वचा के विकार इसमें देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा बालों से संबंधित समस्याएं होना, जैसे बालों का झड़ना और समय से पहले बालों का सफेद होना। ठीक है, सफेद बालों को काला करने के लिए भी मैं आपको बताऊंगा कैसे सफेद बालों को काला किया जाता है। रूमेटाइड्स और ऑर्थोआर्थराइटिस जैसे ऑटोइम्यून रोग होता है जो इम्यून सिस्टम का अपनी ही स्वास्थ्य कोशिकाओं पर हमला करता है। कुछ प्रकार के कैंसर, ठीक है, यानी कि विटामिन ई से कुछ प्रकार के कैंसर भी आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा डिजनेटिव विकार जो समय के साथ एक ऊतक या अंग को खराब कर देता है। ठीक है, इसके अलावा धमनियों की रुकावट का भी कारण होता है, जैसे एथेरोस्क्लेरोसिस होना या नेत्र संबंधित विकारों जैसे आंखों से धुंधला या अंधापन या मोतियाबिंद होना या फिर डायबिटीज। ये होते हैं विटामिन ई की यानी फ्री रेडिक्स के कुछ असर। अब एक नाम और आता है, शरीर में क्यों बनने वाले, यानी कि शरीर में क्यों बनने लगते हैं फ्री रेडिक्स, ये किन कारण से बनते हैं। फ्री रेडिक्स प्राकृतिक रूप से बनते हैं, हालांकि जीवन शैली से संबंधित कुछ कारणों जैसे धूम्रपान, अत्यधिक शराब पीना, तला हुआ जंक फूड खाने से शरीर में फ्री रेडिक्स का उत्पादन हो जाता है। इसके अलावा पर्यावरणीय कार्यों यानी पर्यावरणीय कारणों जैसे पर्यावरणीय प्रदूषकों, रासायनिक कीटनाशकों, अन्य या त्वचा से या तत्वों से संपर्क में आने की वजह से भी शरीर के तंत्र में बदलाव आने लग जाता है। इसी के कारण शरीर में फ्री रेडिक्स का उत्पादन होता है। ठीक है, अब बात करें फ्री रेडिक्स से लड़ने के लिए विटामिन ए मदद कैसे करता है। ठीक है, हम बात कर रहे थे विटामिन ई के बारे में, ये मदद कैसे करता है। विटामिन ई में एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और ये एंटीऑक्सीडेंट अन्य अणुओं के ऑक्सीकरण को रोकने से मदद करता है। इनमें फ्री रेडिक्स की प्रतिक्रियाओं को धीमा करने की क्षमता होती है, यानी कि उसको रोकने की क्षमता होती है। इससे फ्री रेडिक्स को अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन देकर बेअसर कर दिया जाता है। इस प्रकार फ्री रेडिक्स की गतिविधि या कार्यों और रासायनिक अस्थिरता में कमी आ जाती है। ठीक है, ये तो थे फ्री रेडिक्स में विटामिन कैसे काम करता है इसके बारे में। अब बात करते हैं विटामिन ई के स्रोत कौन-कौन से होते हैं।
यानी कि विटामिन ई किन किन स्रोतों से आपको प्राप्त होता है आपके शरीर को। विटामिन ई वसा में घुलनशील यौगिक यौगिकों के एक परिवार से है। विटामिन ई के अच्छे स्रोत जैसे बादाम, मूंगफली, अखरोट, ये तो थे अच्छे स्रोत। अब वनस्पति तेल से सूरजमुखी, यानी कि वनस्पतिक तेल से, सूरजमुखी से, गेहूं से, कुसुम से, मक्का और सोयाबीन में विटामिन ई पाया जाता है। यानी कि मैं एक बार फिर से बता दूं, बादाम, मूंगफली, अखरोट, वनस्पतिक तेल, सूरजमुखी, गेहूं, कुसुम, मक्का, सोयाबीन में विटामिन ई पाई जाती है। सूरजमुखी के बीज और हरे पत्तेदार सब्जियां जैसे पालक होना, ब्रोकोली में भी विटामिन ई मिलता है, उनको खाने से भी विटामिन ई आपको प्राप्त हो जाता है। ये थे विटामिन ई के कुछ स्रोत। अब हम बात करें विटामिन ई के फायदे क्या हैं। ठीक है, विटामिन ई प्रत्येक नुकसान में से मानव कोशिकाओं की रक्षा करता है और स्वास्थ्य समस्याओं की कई किस्मों को कम करने में सहायता करता है, जिस जैसे कैंसर, दिल की बीमारी, भूलने की बीमारी जैसे कई बीमारियां, भूलने की भी कई बीमारियां होती हैं, उनमें भी यह काम करता है। विटामिन ई के कई अन्य फायदे भी हैं, जैसे सेल संरक्षण के अलावा विटामिन ई प्रतिरक्षा प्रणाली के कामकाज के लिए भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। विटामिन ई नेत्रों की लंबी अवधि की रक्षा करता है और अनुसंधान के अनुसार विटामिन ई खाने वाले में मोतियाबिंद कम ही मात्रा में मिलता है, यानी कि मोतियाबिंद उनको कम ही होता है। ठीक है, ये थे विटामिन ई के फायदे। इसके अलावा ये हार्मोन की तरह एक पदार्थ में उत्पादन के काम करता है, जिसे कहते हैं प्रोटोकॉलिस्ट, यानी रक्त चाप, प्रजनन और मांसपेशियों के संकुचन सहित शरीर के कई प्रक्रियाओं को नियमित करता है। एक अध्ययन से, यानी कि एक अध्ययन से यह भी पाया गया है कि विटामिन ई मांसपेशियों की मरम्मत में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। कर्ण रोग क्या होता है? कर्ण रोग भी विटामिन की कमी से होता है। कर्ण रोग सिस्टिक या फिर फाइब्रोसिस या जिगर में पित्त को पाचन तंत्र में स्रावित करने में भी असमर्थता होने पर विटामिन ई को पानी में घुलनशील रूप में लेने की सलाह दी जाती है। इससे पाचन समस्याओं से बचा जाता है। ठीक है, हम बात करते हैं विटामिन ई कितना खाना आपको चाहिए, यानी vitamin E daily requirement in the बताएंगे।
ठीक है, अनुवांशिक आहार भत्ता जैसे आरडीए के अनुसार प्रतिदिन चौदह वर्ष की कम आयु यानी कि सॉरी चौदह वर्ष की आयु से अधिक लोगों के लिए विटामिन ई पंद्रह मिलीग्राम यानी कि 22.4 आयु के करीब लेना चाहिए, जो महिलाओं के स्तनपान करा रही हैं या उनको अधिक आवश्यकता हो सकती है। जैसे क्योंकि ऐसा इसलिए होता है कि महिलाओं में उन्नीस मिलीग्राम यानी 28.4 आयु तक ले सकती हैं। सुरक्षा के लिए ऊपरी सीमा हजार मिलीग्राम यानी 1500 आयु भी हो जाती है, परंतु कुछ लोगों में सप्लीमेंट्स लेने की जरूरत पड़ती है। वैसे तो हम स्वास्थ्य आहार से पर्याप्त विटामिन ई प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है, अन्य कारणों से विटामिन ई प्राप्त कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं अंतिम और लास्ट बात करते हैं इनके नुकसान के बारे में। इससे पहले एक बार फिर से बता दूं मैं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन पर जाकर प्रेस कर दे। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दो, कमेंट जरूर करें दोस्तों, ठीक है। हम बात करते हैं इसके नुकसान के बारे में। विटामिन प्राकृतिक है जो, जो स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, लेकिन इनके खाने पर भी दवाओं जैसे ध्यान दिया जाता है, दिया जाना चाहिए। यह वसा में घुलनशील विटामिन है और अधिक मात्रा में लेने से शरीर पर जमा हो जाता है। विटामिन ई को मूत्र पथ के माध्यम से शरीर से धोया नहीं जा सकता, इसलिए यह धीरे-धीरे विषाक्त स्तर में भी जमा हो जाता है। खाद्य पदार्थों में विटामिन ई लेना खतरनाक नहीं है, ठीक है। मुसीबत शुरू हो सकती है जब पूरक आहार के माध्यम से डॉक्टर द्वारा बताई हुई खुराक को अधिक लिया जाता है तब, ठीक है। हम बात करें इसके और क्या-क्या नुकसान होते हैं। मैंने मुख्य नुकसान इसके बता दिए हैं, जैसे विटामिन ई से अधिक मात्रा में लेने से अत्यधिक रक्तचाप और थकान सहित कई अन्य बीमारियां हो सकती हैं, जैसे खून पतला होना, इसलिए भी या इसीलिए किसी सर्जरी या ऑपरेशन से उनसे पहले खुराक नहीं ली जा सकती, ठीक है। ये थे इसके कुछ नुकसान। इसके अलावा विटामिन ई की बहुत कमी होने कमी लोगों में होती है। इसकी कमी होने से शरीर की पूरी तरह आहार को वसा में अवशोषित करने से रोकती है। एनीमिया, कंकाल, मांसपेशियां, प्रतिभंग या फिर परिधीय न्यूरोपैथिक या रेटिनोपैथिक प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया और तंत्रिका क्षति संकेत विटामिन ई की कमी दिखाता है दोस्तों, ठीक है। इन कारण विटामिन ई की कमी आपको दिखाता है। अगर मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन ऑल पे जाके प्रेस कर दें और लाइक कमेंट अगर अभी तक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें, ठीक है। सब्सक्राइब करने से, लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता, इसलिए सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करें। शेयर करने से आपको फायदा मिलेगा और अपने जो जानकार होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, उनको भी ये जानने में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, इसलिए आप इसे आगे से आगे शेयर करना ना भूलिएगा दोस्तों। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए लेते हैं आपसे अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।